हमारे शरीर का निर्माण कोशिकाओं के आधार पर हुआ है। इन कोशिकाओं के आधार पर ही हमारे शरीर का विकास भी होता है। कोशिकाओं के निर्माण की तीन अवस्थाएं होती हैं। पहली अवस्था होती है जब कोशिकाएं बनती अधिक हैं और टूटती कम हैं। इस अवस्था में शरीर का विकास होता है। जैसे एक छोटा बच्चा होता है, जैसे जैसे आयु बढ़ती है तो वो भी बढ़ता जाता है, उसके शरीर का विकास होता जाता है। दूसरी अवस्था होती है जहां पर कोशिकाएं टूटती भी उतनी ही हैं और बनती भी उतनी ही हैं। इस अवस्था में शरीर एक जैसी स्थिति में रहता है। जैसे शरीर का पूर्ण विकास हो जाने के बाद एक लंबा समय होता है जिसमें कि शरीर में कोई बड़े बदलाव नहीं होते, एक जैसा शरीर बना रहता है। तीसरी अवस्था होती है जब कोशिकाएं बनती कम हैं और कोशिकाएं टूटती ज्यादा हैं, और यही वो स्थिति होती है जब व्यक्ति बुढ़ापे की ओर जाता है, अपने शरीर की क्षमताओं को खोने लगता है, उसके चेहरे पर, उसके शरीर पर आयु का प्रभाव दिखाई देने लगता है। कारण क्या है? कारण है कि कोशिकाएं टूट अधिक रही हैं और उनका निर्माण कम हो रहा है। अब यहां पर आप समझें कि जब कोशिकाएं बन अधिक रही होती हैं या फिर वो उतनी ही बन रही होती हैं जितनी टूट रही हैं, तो ऐसी स्थिति में शरीर अच्छी अवस्था में होता है, शरीर में ऊर्जा क्षमता बनी हुई होती है और इस स्थिति को बढ़ाया जा सकता है अगर आप अच्छे पोषक तत्व लेते हैं और विशेष कुछ औषधियों का प्रयोग करते हैं तो इस स्थिति को बनाए रखा जा सकता है, जिससे कि व्यक्ति अधिक समय तक ऊर्जावान अनुभव कर सकता है। आज हम इसी विषय पर बात कर रहे हैं कि हमारे युवाओं के लिए अनिवार्य रूप से कुछ औषधियां जो उन्हें पता होनी चाहिए, जिनका अगर वो प्रयोग करते हैं तो उनकी शारीरिक क्षमताएं बहुत अधिक बढ़ सकती हैं, मानसिक क्षमताएं बढ़ सकती हैं, मस्तिष्क अच्छा रह सकता है उनका और हर प्रकार से वो अपने आप को सक्षम अनुभव करेंगे। यहां पर हम यौन क्षमताओं, शारीरिक बलवर्धन, मानसिक क्षमताओं सभी के विषय में बात करेंगे और उन औषधियों को समझेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यौन क्षमताओं के विषय में, क्योंकि इस पर हमें काफी प्रश्न प्राप्त होते हैं। प्रश्न होते हैं कि हमने brahmacharya का पालन नहीं किया, हमने अनैतिक आचरण किया और हमने कुछ भी खा लेते थे, हमने ध्यान नहीं रखा कि हमारा आहार कैसा है, जीवन शैली कैसी है। अब जो हमारी क्षमताओं का नाश हो गया है, क्या उन क्षमताओं को वापस प्राप्त किया जा सकता है? क्योंकि भारतवर्ष में आज के समय में 30% पुरुष ऐसे हैं जो कि अपनी यौन क्षमताओं को खो चुके हैं, जो कि गृहस्थ जीवन को ठीक प्रकार से बनाए रखने के लिए भी सक्षम नहीं हैं। तो ऐसी अवस्थाएं क्यों बन रही हैं? ये इसीलिए क्योंकि हमने brahmacharya की जो अवधारणा हमारे योगियों ने, हमारे ऋषियों ने हमें दी, हमने उसे छोड़ दिया। हम पाश्चात्य संस्कृति के प्रभाव में आकर के मनमाना आचरण करने लगे। तो अगर ऐसी स्थिति है, जो अब तक हुआ सो हुआ, आगे आप अगर brahmacharya का पालन करते हैं और साथ में इन औषधियों का प्रयोग करते हैं तो बहुत अच्छे लाभ आपको देखने को मिलेंगे। पहले स्थान पर आप समझें, सफेद मूसली और कोंच के बीज, ये दो औषधियां बड़ी ही शक्तिशाली हैं। इनसे वीर्यवर्धन भी होता है और इनसे जो शारीरिक क्षमताओं का ह्रास हुआ है उसको वापस पुनः ठीक करने में बहुत अच्छे लाभ मिलते हैं। साथ ही साथ जो शारीरिक दुर्बलता है, शरीर में दर्द होना, जॉइंट में पेन होना, मांसपेशियों की शिथिलता, मांसपेशियों में बल नहीं रहना, ऐसी स्थितियों में भी ये दोनों योग बहुत ही अच्छा कार्य करता है ये। तो आपको चूर्ण के रूप में सफेद मूसली और कोंच के बीज दोनों को एक स्थान पर मिला लेना है और दूध के साथ एक छोटा चम्मच की मात्रा में आपको इसको प्रयोग करना है। संध्या में आप प्रयोग करते हैं तो ये बड़ा उपयोगी रहेगा आपके लिए। साथ ही साथ आपको शिलाजीत का प्रयोग करना है। और ये भी ना समझें कि शिलाजीत केवल यौन क्षमताओं को बढ़ाने के लिए ही है, ये एक परम हितकारी औषधि है जिसमें अनेक प्रकार के खनिज लवण पाए जाते हैं, शरीर की क्षमताओं को बढ़ाने वाले और मानसिक प्रभाव भी इसके अच्छे होते हैं। साथ ही साथ ये अगर शरीर में कहीं दर्द होता है उसके लिए भी बड़ा उपयोगी होता है और शरीर को पूर्णता की तरफ लेकर के जाना इसका कार्य होता है। इम्यूनिटी अच्छी होती है, अनेक इसके लाभ होते हैं। लेकिन जब हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि आप अपनी यौन क्षमताओं को अगर खो चुके हैं तो इनकी वापसी के लिए भी सफेद मूसली, कोंच के बीज और शिलाजीत, इन तीनों का प्रयोग आप करते हैं, बड़ा उपयोगी है। शिलाजीत का प्रयोग आपको कम मात्रा में करना है, दूध में मिलाकर ही आप ले सकते हैं। जितना एक गेहूं का दाना होता है, लगभग आप दो बूंद समझ लें, इतना आपको एक समय में शिलाजीत का प्रयोग करना है। तो इससे आपकी यौन क्षमताओं की वापसी होगी, जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई होगी शरीर में। दूसरे स्थान पर आप समझें कि आप बादाम का प्रयोग करते हैं, काजू का प्रयोग करते हैं, अन्य ड्राई फ्रूट का प्रयोग करते हैं, लेकिन आप मखाने का प्रयोग शायद कम ही करते हैं, अक्सर हमने देखा है। लेकिन आप समझें कि मखाना आपके शरीर में बल को बढ़ाने के लिए, मांसपेशियों को अच्छा रखने के लिए, कैल्शियम को बढ़ाने के लिए, कैल्शियम का एक अच्छा स्रोत है जिससे आपके जॉइंट्स और आपकी हड्डियां मजबूत रहती हैं, पूरे सिस्टम पर आपके बहुत अच्छा प्रभाव देने वाला होता है। तो आपको मखाने का प्रयोग करना है। आपको बाजार से सामान्य अवस्था में मखाने को लेकर के आना है और खुद ही दूध के साथ या तो उसका प्रयोग करें, दूध में डाल करके उसे पकाएं, एक प्रकार से खीर जैसा आपका बन जाएगा। उसमें आप खांड का या मिश्री का प्रयोग करते हुए उसे थोड़ा मीठा कर सकते हैं और उसको आप लेते हैं तो ये मखाना शरीर में बल का वर्धन करने के लिए बहुत उपयोगी है। जो हमारे पास योग अभ्यासी होते हैं उनको भी हम देते हैं तो उनके शरीर में भी उन्हें बड़े अच्छे इसके लाभ दिखाई देते हैं। मखाने का प्रयोग करें, इसको आप थोड़ा सा घी में भून करके भी प्रयोग कर सकते हैं, इससे भी आपको अच्छे लाभ मिलेंगे। तो ये बलवर्धन के लिए है, मखाना अच्छा कार्य करता है। तीसरे स्थान पर आप समझें, अगर किसी व्यक्ति की मानसिक क्षमताएं अच्छी नहीं हैं, वो भूल जाता है, मस्तिष्क पर बहुत दबाव रहता है, चिंता तनाव की स्थिति बनी रहती है, तो मानसिक बौद्धिक क्षमताओं को बढ़ाने के लिए अखरोट का प्रयोग बहुत उपयोगी होता है। आप देखें, प्रकृति ने जो चीज़ें बनाई हैं वो इस प्रकार से बनाई हैं कि उनकी शेप को, उनकी आकृति को देखकर ही हम पता लगा सकते हैं कि ये किस प्रकार से शरीर पर कार्य करती है। जैसे बादाम है, वो आपकी आंखों जैसा आकार रखता है तो आंखों पर बादाम का बहुत अच्छा प्रभाव होता है। जैसे करेला है, वो आपकी जो पेनक्रियाज है उसके जैसा आकार उसका होता है, उसके लिए वो बड़ा उपयोगी होता है। जैसे हमने अखरोट की बात की तो इसका आकार ऐसा होता है कि ये दिमाग के आकार का होता है, तो ये इसी प्रकार आपके दिमाग पर अच्छे प्रभाव रखता है, आपकी स्मरण शक्ति को बढ़ाता है। तो आपको करना क्या है, तीन चार अखरोट को आपको शाम को भिगो देना है और सुबह उठ करके उनका प्रयोग आपको करना है। अगर मानसिक दुर्बलता अधिक होती है तो आपको नाड़ी शोधन प्राणायाम और भस्त्रिका प्राणायाम का अभ्यास करना है। उनके लिंक हम डिस्क्रिप्शन में साझा करवा देंगे। साथ ही साथ आप शंख पुष्पी का प्रयोग कर सकते हैं। जो विद्यार्थी बार-बार चीजों को भूलते हैं और जो बड़े ही मस्तिष्क से संबंधित कार्य करते रहते हैं, वो इस प्रकार की औषधियां लेते हैं। अखरोट का प्रयोग करें, नाड़ी शोधन भस्त्रिका और साथ में शंख पुष्पी पेय जो आता है किसी भी अच्छी कंपनी का आप ले सकते हैं, उसका प्रयोग करते हैं तो आपकी मानसिक क्षमताओं के लिए ये बड़ा ही अच्छा होता है। और अगर आप ठीक प्रकार से विधि विधान समझ के आप ध्यान का अभ्यास करते हैं तो ये मानसिक शांति और संतुलन लेकर के आएगा जीवन में, जीवन का हर पक्ष आपका इससे प्रभावित होगा। तो तीसरे स्थान पर आप समझें कि आप अपनी मानसिक क्षमताओं को इस प्रकार से निश्चित रूप से बढ़ा सकते हैं। चौथे स्थान पर आप अश्वगंधा का प्रयोग करें। अब अश्वगंधा का मुख्य काम क्या होता है? यूं तो टेस्टोस्टेरोन बढ़ाने के लिए भी अश्वगंधा का प्रयोग किया जाता है, तो आप निश्चित रूप से अश्वगंधा का प्रयोग करें, उससे आपको जो अन्य लाभ प्राप्त होंगे वो तो होंगे ही, लेकिन आप समझें कि अश्वगंधा मानसिक स्तर पर बहुत गहरा प्रभाव रखती है। ऐसे कुछ प्रयोग किए गए तो पाया गया कि अश्वगंधा के अंदर कुछ ऐसी रासायनिक स्थितियां हैं कि वो कोर्टिसोल हार्मोन को कम करती है और मूड को अच्छा करती है। किसी को तनाव रहता है, एंजाइटी रहती है, डिप्रेशन जैसी स्थिति है या फिर अनिद्रा की स्थिति है, इन सब स्थितियों में आप अश्वगंधा का प्रयोग करते हैं तो आपके मस्तिष्क पर यह बहुत अच्छे प्रभाव रखने वाला होता है। और जो विख्यात है कि ये टेस्टोस्टेरोन हार्मोन को बढ़ाता है और पुरुषों के लिए ये बहुत ही उपयोगी औषधि है। यहां पर साथ ही साथ आप समझें कि सतावर का प्रयोग पुरुष भी कर सकते हैं, लेकिन जो विशेष उपयोगी ये बताया गया है वो है कि अगर इसका स्त्रियां प्रयोग करती हैं, लड़कियां प्रयोग करती हैं तो ये ज्यादा अच्छा है, शतावर उनके लिए परम हितकारी रहने वाला है, तो शतावर का प्रयोग कर सकते हैं। पांचवें स्थान पर आप अंतिम हमारा जो प्रयोग है वो समझें कि अगर आपको शुद्ध दूध घर पर प्राप्त हो जाता है और उसका घर पर ही आप मक्खन निकाल लेते हैं, तो इस मक्खन में आप मिश्री मिलाकर इसका प्रयोग करते हैं तो ये बड़े अच्छे प्रभाव रखने वाला होता है।
भगवान श्री कृष्ण अपनी बाल लीला में यही ग्रहण किया करते थे। उन्हें अति प्रिय था कि घर का शुद्ध मक्खन हो, उसमें मिश्री मिला करके वो उसे ग्रहण किया करते थे। आप भी समझें कि ये शरीर में बल को बढ़ाने वाला होता है, ये तीनों दोषों को सम करने वाला होता है, बढ़े हुए पित्त का और वात का ये शमन करता है। वात प्रकृति है, पित्त प्रकृति है और यही प्रकृतियां अधिक प्रभावी हैं आज के समय में, तो इनका दोनों का ही ये शमन करता है, बल को बढ़ाता है, आपके जॉइंट्स में चिकनाहट को बढ़ाता है, आपकी हड्डियां मजबूत रहती हैं। इसके अनेक लाभ आप समझें तो तभी ये काम करेगा जब आप इसको घर पर स्वयं बनाएंगे। आप दूध कहीं बाहर से लेते हैं, अगर आपको ठीक मिलता है आप ले लें, लेकिन घर पर खुद से उसका जो है आप मक्खन मथनी में मथ करके अगर निकालते हैं तो वही आपके लिए उपयोगी होगा। फिर उसमें मिश्री मिला करके आप ग्रहण करें। तो ये सारी चीज़ें जो कि सरलता से प्राप्त हो जाने वाली हैं, बहुत अधिक धन आपको व्यय नहीं करना होगा और जो इनके लाभ होंगे वो विशेष होंगे। यूं तो ये सारी ही चीज़ें ऐसी हैं कि इनका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, कोई नुकसान नहीं है, बस आपको ये देखना है कि आपको इनमें से किन चीज़ों की अधिक आवश्यकता है और आपको उनको प्राप्त करना है और उनको ग्रहण करना शुरू करना है। अपेक्षा है कि ये मार्गदर्शन आपको ठीक से समझ आया होगा और आप इन वस्तुओं का प्रयोग करके स्वास्थ्य लाभ प्राप्त भी निश्चित रूप से करेंगे। तो सभी युवाओं के लिए, युवतियों के लिए ये जो उपयोगी कल्याणकारी चीज़ें थी वो हमने आपके साथ साझा की। भविष्य में अन्य महत्वपूर्ण विषयों पर मार्गदर्शन होता रहेगा। सभी के लिए प्रार्थना, सभी के लिए मंगल कामना। आज के लिए इतना ही। ओम नमः शिवाय।